हलो दोस्तों वेलकम टू यूनिक ऑल्लाइन गुरू चैनल जैसा कि पिछली क्लास में हम लोग ने पढ़ाता इफ कि इफ क्या होता है इफ कैसे काम करता है ठीक है आज हम लोग पढ़ेंगे इफ एंड कि इसमें ही दो कंडिशन एक साथ फॉलो कराए और फॉर्मूला लगाए ठीक है दोस्तों जैसे देख लिजी आफ लोग इसमें देख सकते हैं नेम दिया है मार्क्स दिया है कंडिशन दिया है अब हमें यहाँ पर एवाल्ड बताना है मतलब कि हमारा कंडिशन क्या है कि जो लिख की आजाए नो ठीक है तो आईए यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं अन्ड का प्रियों करते हैं इफ एंड तो इजीक्वल टू इफ ठीक है टैप कर लिजिए और एंड लगा दिए ठीक है लॉजिक वन पुछा लॉजिक वन क्या है हमारा दोस्तों मार्क्स वाला कॉल कंडीशन वाला कॉलम क्या हो जाए इफ एक्वल टू पास ठीक है अब यहाँ पर हमारा एंड का लॉजिक बंद हो गया तो हम एक और ब्रैकेट लगा के बंद कर देंगे ठीक है पास करने के बाद आप डबल कोट से इसको बंद करेंगे और फिर ब्रैकेट से एंड बंद कर देंगे फिर कॉमा देंगे तो पूछेगा कि अगर यह कंडीशन फॉलो हो तब क्या लिखे तो हमने क्या कहा क्या लिखे यस ठीक है, otherwise क्या लिख दे, no ठीक है, bracket बंद करेंगे और control, enter अब देखें दोस्तों, जहां जहां 80 के उपर नंबर है और pass है, वहाँ पे yes किया है और जहां पे 80 से कम नंबर है, पर pass भी है तो वहाँ भी क्या किया है, no किया है and का मतलब दोनों condition एक साथ follow करनी है ठीक है दोस्तों, आप लोग देख सकते है देखें, 93 पास yes, 89 पास yes, 56 पास पर no, क्यों, क्योंकि इसमें greater than 80 नहीं मिल रहा है और आपको देखें, 79 पास yes ठीक है, 79 मिला, इसमें भी greater than 80 नहीं मिल रहा है आपको और पास तो मिली रहा है, ठीक है तो greater than 80 जहां नहीं है पर पास है तो वो भी evolve नहीं पाएगा और जो यहां fail होगा पर greater than 80 होगा तो वो भी evolve नहीं पाएगा हमाई दो condition क्या follow करना नहीं चाहिए greater than 80 और पास दोनों एक साथ तो उसको evolve क्या मिलेगा, yes ठीक है दोस्तों आज के लिए इतना ही thank you very much आपको कोई भी query हो तो आप हमारे comment में पूछ सकते हैं whatsapp कर सकते हैं ठीक है दोस्तों description में आपको दिया है चैनल को subscribe करें, video को like करें, thank you very much